Hello and welcome to PR Learning Lab. My name is Saumya और आज हम लर्न English through Hindi के लेसन फाइव में BE Verbs के बारे में सीखेंगे। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please hit the subscribe button और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आज के लेसन में हम सबसे पहले बात करेंगे कि BE Verbs एग्जैक्टली क्या होते हैं। उसके बाद हम is, am, are, been, being, was और WERE का सेंटेंसेस में यूज़ करना सीखेंगे कि इन सभी को सेंटेंस फॉर्मेशन में हम किस तरीके से यूज़ करते हैं। उसके बाद हम TO BE Verbs के कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में बात करेंगे। फिर मैं आपको बताऊंगी कि Present, Negative और इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस क्या होते हैं और लास्ट में हम एक एक्सरसाइज भी करेंगे। तो आइए अपना लेसन शुरू करते हैं। What are BE Verbs? BE Verbs indicate a state of being. State of being मतलब होता है किसी चीज का कुछ होना या फिर कहीं पर होना। इस चीज को रिप्रेजेंट करते हैं ये सारे के सारे वर्ड्स जो आपको यहाँ पर नजर आ रहे होंगे, जैसे कि is, am, are, was, were, been और being. ये सारे ही वर्ड्स या तो Singular के साथ यूज होते हैं या फिर plural के साथ यूज होते हैं। कुछ वर्ड्स Present टेंस यानी कि अभी के टाइम के साथ यूज होते हैं और कुछ वर्ड्स हम पास्ट टेंस के साथ यूज करते हैं, यानी कि जो टाइम ऑलरेडी बीत चुका है हम उनके साथ ये वर्ड्स यूज करते हैं। तो अब आने वाली स्लाइड्स में मैं आपको बताऊंगी कि हम इन वर्ड्स को किस तरीके से यूज करेंगे ताकि हम इंग्लिश में बहुत ही अच्छे तरीके से सेंटेंसेस को बना पाएं। सबसे पहले हम बात करते हैं IS की। It is used when the subject is singular. जब भी हम किसी Singular सब्जेक्ट की बात कर रहे होंगे वहां पर हम IS वर्ड का यूज करेंगे। Singular सब्जेक्ट मतलब एक सब्जेक्ट, यानी कि किसी भी एक चीज के बारे में जब भी हम बात कर रहे होंगे तो हम वहां पर IS वर्ड का यूज करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे, He is my friend, वो मेरा दोस्त है। यहाँ पर जो ही वर्ड है वो सब्जेक्ट है और वो Singular है, यानी कि केवल एक ही लड़का है। अगर यहाँ पे ही की जगह दे होता तो हम IS वर्ड का यूज ना करते, क्योंकि दे हम plural के लिए यूज करते हैं।
तो आप यहाँ पर सारे ही एग्जाम्पल्स में देखेंगे कि जो भी सब्जेक्ट है, यानी कि जिस भी चीज़ के बारे में बात हो रही है वो Singular होगी, यानी कि वो सिर्फ एक ही होगी। आप यहाँ पे देखेंगे Marry is a girl, यहाँ पे मैरी के बारे में बात हो रही है और वो सिर्फ एक है, इसीलिए हमने यहाँ पर इज वर्ड का यूज किया है। This is your book, ये तुम्हारी बुक है। यहाँ पर जो बुक है वो भी सिर्फ एक ही है, इसीलिए यहाँ पे हमने दिस के साथ इज वर्ड का यूज किया है। The dog is playing, जो डॉग है वो खेल रहा है। अगर यहाँ पे डॉग की जगह डॉग्स होता, यानी कि अगर एक सब्जेक्ट की जगह ज़्यादा सब्जेक्ट्स होते, यानी कि प्लूरल वर्ड होता, तो हम यहाँ पे इस वर्ड का यूज ना करते। Riya is too tall, यानी कि रिया बहुत ज़्यादा लंबी है। यहाँ पर भी जो रिया है वो सिर्फ एक ही सब्जेक्ट है। अब हम बात करेंगे एम। हम एम वर्ड को किस तरीके से यूज करते हैं। एम वर्ड का यूज हम सिर्फ और सिर्फ तब करते हैं जब सब्जेक्ट में आई होता है, यानी कि हमेशा हम एम वर्ड का यूज तब करेंगे जब मेरे बारे में, यानी कि आपके अपने बारे में बात हो रही हो। जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे I am twenty years old, यानी कि मैं बीस साल की हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पे आई के साथ एम यूज़ किया है। आप एम वर्ड का यूज़ किसी भी और सब्जेक्ट के साथ नहीं कर सकते, चाहे यहाँ पर यू हो, दे हो, शी, ही, किसी भी चीज़ के साथ आप एम वर्ड का यूज़ नहीं करेंगे। एम वर्ड का यूज़ हम सिर्फ तभी करते हैं जब हम अपने बारे में बात कर रहे हों। I am hungry, यानी कि मुझे भूख लगी है। I am sorry, हम सॉरी तब बोलते हैं जब हमसे कोई गलती हो जाती है। जब भी हम कोई मिस्टेक करते हैं तो हम सॉरी वर्ड का यूज़ करते हैं, यानी कि मुझे माफ़ कर दो। I am so happy, मैं बहुत खुश हूँ। अब आप देखेंगे कि इन सभी सेंटेंस में हमारे खुद के बारे में बात हो रही है, इसीलिए हमने यहाँ पर एम वर्ड का यूज़ किया है। आर, आर वर्ड का यूज़ हम सिर्फ तभी करते हैं जब हमारा सब्जेक्ट प्लूरल हो। प्लूरल यानी कि बहुत सारे लोगों के बारे में बात हो रही हो, तभी हम यहाँ पर आर वर्ड का यूज़ करेंगे। आप देखेंगे Ram and Riya are coming today, Ram और रिया आज आने वाले हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे सिर्फ एक इंसान के बारे में बात नहीं हो रही है, यहाँ पर एक से ज़्यादा लोगों के बारे में बात हो रही है। अगर यहाँ पे सिर्फ एक ही इंसान के बारे में बात हो रही होती, यानी कि सिर्फ राम के बारे में बात हो रही होती, तो यहाँ पे Ram are coming today गलत हो जाता।
तो हम राम के साथ IS word का यूज करते, Ram IS coming today, जैसे कि मैंने आपको पिछली वाली स्लाइड्स में बताया था कि IS हम Singular के साथ यूज करते हैं। बट यहाँ पर आप देखेंगे दो सब्जेक्ट्स के बारे में बात हो रही है, राम और Riya. ये टोटल दो सब्जेक्ट्स हैं, इसीलिए हमने यहाँ पर ARE word का यूज किया है। उसी तरीके से they are standing there, वो लोग वहाँ पर खड़े हैं। अब यहाँ पर दे वर्ड का यूज हुआ है, दे मतलब कि बहुत सारे लोग, इसीलिए यहाँ पर हमने ARE को यूज किया है। The dogs ARE playing, मैंने आपको IS वाले एग्जाम्पल में भी समझाया था, वहाँ पर सिर्फ एक डॉग के बारे में बात हो रही थी, इसलिए हमने IS word का यूज किया था, the dog IS playing. But यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे डॉग्स के बारे में बात हो रही है, यानी कि हमारा जो सब्जेक्ट है वो plural है, वो Singular नहीं है, इसीलिए हम यहाँ पर ARE word का यूज करेंगे। A number of people are supporting the statement, यानी कि बहुत सारे लोगों में से कुछ लोग जो हैं वो एक स्टेटमेंट को सपोर्ट कर रहे हैं। यहाँ पर भी जो हमारा सब्जेक्ट है वो plural है, पीपल मतलब कि plural, यानी कि काफी सारे लोग। अगर यहाँ पे पीपल की जगह पर्सन लिखा होता तो इसका मतलब सिर्फ एक इंसान की बात हो रही है, तो इसलिए हम यहाँ पर ARE का यूज ना करते। WAS and WERE, WAS और WERE दोनों ही हम पास्ट टेंस के लिए यूज करते हैं। पास्ट मतलब कि वो टाइम होता है जो बीत चुका है, जो निकल चुका है। अब मैं आपको बताऊंगी कि WAS हम कैसे यूज करते हैं। WAS को हम Singular नाउन्स और प्रोनाउंस के साथ यूज करते हैं, जैसे कि I was doing my work, मैं अपना काम कर रही थी। अगर यहाँ पे WAS की जगह AM होता, I am doing my work, इसका मतलब मैं अपना काम अभी भी कर रही हूँ। AM जो है वो Present टेंस के साथ यूज होता है, IS भी Present टेंस के साथ यूज होता है और ARE भी Present टेंस के साथ यूज होता है। लेकिन जो WAS WERE होते हैं ये दोनों ही पास्ट टेंस के साथ यूज होते हैं। She was not in town yesterday, वो कल टाउन में नहीं थी। अब यहाँ पर भी आप देखेंगे जो हमारा सब्जेक्ट है वो शी है, यानी कि वो Singular है, सिर्फ एक लड़की के बारे में बात हो रही है, इसलिए हमने यहाँ पर WAS लिखा है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि यस्टरडे लिखा है, यस्टरडे मतलब कि कल, यानी कि बीता हुआ कल। तो ये स्टेटमेंट पढ़ के हमें समझ आ गया कि ये जो बात है वो कल की हो रही है। जॉन WAS इल, अब यहाँ पर आप देखेंगे एनी नेम, जॉन एक नाम है। जॉन WAS इल, इसका मतलब जॉन बीमार था।
लेकिन अगर यहाँ पे IS लिखा होता तो होता जॉन IS ill, यानी कि जॉन बीमार है। अब मैं आपको बताऊंगी वर के बारे में। जैसे कि WAS हम Singular नाउन्स और प्रोनाउंस के साथ यूज करते हैं, वैसे ही जो WERE है वो हम plural नाउन्स और प्रोनाउंस के साथ यूज करते हैं। जैसे कि दे, यू, वी। हम कभी भी यू के साथ WAS वर्ड का यूज नहीं करते हैं, हम हमेशा यू के साथ WERE का यूज करते हैं। अब चाहे यू वर्ड Singular हो या फिर plural हो, यानी कि सिर्फ एक इंसान की बात हो रही हो या ज़्यादा की हो रही हो, तब भी हम हमेशा यू के साथ WERE का यूज ही करेंगे। They were doing their work, वो लोग अपना काम कर रहे थे। अब यहाँ पे आप देखेंगे दे है, दे मतलब कि बहुत सारे लोग। अगर यहाँ पर Singular सब्जेक्ट होता तो यहाँ पर WAS आता, क्योंकि यहाँ पे plural सब्जेक्ट है, यहाँ पे WERE वर्ड का यूज हुआ है। You were not in town yesterday, तुम कल टाउन में नहीं थे। अब यहाँ पर आप देखेंगे यू वर्ड के साथ WERE का यूज हुआ है, WAS का यूज नहीं हुआ है। We were ill, हम सब कल बीमार थे। अब आप यहाँ पे देखेंगे वी एक plural सब्जेक्ट है, वी मतलब होता है हम सब, इसीलिए क्योंकि वी plural है यहाँ पे WERE वर्ड का यूज हुआ है। पर आप यहाँ पर देखेंगे जॉन, जॉन एक Singular सब्जेक्ट है, यानी सिर्फ एक ही लड़का है, इसीलिए जॉन के साथ यहाँ पे WAS वर्ड का यूज हुआ है। BEEN एंड BEING, BEEN मतलब होता है जब कुछ ऑलरेडी हो चुका है, जैसे कि Ram has been late today, Ram आज काफी लेट आया है। तो आप यहाँ पे देखेंगे राम ऑलरेडी लेट आ चुका है, इसीलिए यहाँ पर हमने BEEN वर्ड का यूज किया है। Have you been to Agra, क्या तुम कभी आगरा गए हो? तो इसीलिए यहाँ पर भी BEEN वर्ड का यूज हुआ है, क्योंकि यहाँ पर भी पास्ट के बारे में बात की गई है। नेक्स्ट वर्ड आता है BEING। ये दोनों वर्ड्स बोलने में और लिखने में भी काफ़ी हद तक सिमिलर हैं, बट इनके मीनिंग्स काफ़ी डिफरेंट हैं। BEING, यहाँ पर आप देखेंगे B E plus I N G. जब भी आपको I N G दिखेगा, I N G का मतलब होता है कोई चीज़ जो अभी कंटिन्यू हो रही है, यानी कि कोई ऐसी चीज़ जो अभी चल रही है। If something is ongoing, that is if something is happening, यानी कि अगर कोई चीज़ अभी तक ख़त्म नहीं हुई है। Ram is being rude, rude मतलब कि होता है बहुत ज़्यादा गलत तरीके से बिहेव करना। Ram is being rude यानी कि राम अभी बहुत ज़्यादा रूड हो रहा है, वो बहुत ज़्यादा गलत तरीके से बिहेव कर रहा है। Riya is being smart यानी कि रिया काफ़ी ज़्यादा समझदार बन रही है।
Being word का यूज हम पास्ट टेंस के लिए नहीं करते हैं। Being वर्ड का यूज हम तब करते हैं कि कोई चीज़ पहले से चली आ रही है और अभी तक चल रही है, यानी कि अगर कोई चीज़ कंटिन्यू हो रही है तो हम Being वर्ड का यूज करते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी Present, Negative और इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे Present टेंस। Present मतलब जो कि मैंने आपको अभी पहले भी बताया है, Present मतलब होता है कोई चीज़ जो अभी हो रही है, जैसे कि I am. अगर मैं अपना इंट्रोडक्शन दूंगी, यानी कि अगर मैं अपने बारे में बताऊंगी तो मैं I am का यूज करूंगी क्योंकि मैं वो अभी भी हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया Present मतलब होता है किसी चीज़ का अभी भी होना, जैसे कि I am a girl, मैं एक लड़की हूँ। तो क्योंकि मैं अपने बारे में बता रही हूँ तो मैं I am का यूज करूंगी। You ARE, जैसे हम I am अपने लिए यूज करते हैं वैसे हम you ARE सामने वाले इंसान के लिए यूज करते हैं। He IS, ही हम हमेशा लड़कों के लिए यूज करते हैं और उसी तरीके से शी हम हमेशा लड़कियों के लिए यूज करते हैं। जैसे कि she is a girl, वो एक लड़की है। She is 15 years old, वो अभी सिर्फ 15 साल की है। तो इसी तरीके से हम Present टेंस की बात करते हैं तो हम AM, ARE और IS का यूज करते हैं। It IS, जब भी कोई न्यूट्रल चीज होती है, जैसे कि अगर हम किसी बुक के बारे में बात करें तो मैं वहां पे इट वर्ड का यूज करूंगी। It is a book, यानी कि वो एक बुक है। We ARE, but यहाँ पर आप देखेंगे वी, वी मतलब कि बहुत सारे लोग, यानी कि हम सब, तो इसीलिए यहाँ पर ज्यादा लोगों के बारे में बात हो रही है तो यहाँ पे IS वर्ड का यूज ना करके हमने ARE वर्ड का यूज किया है। You ARE, you ARE मतलब हमने सामने वाले इंसान के बारे में बात की है। यू के साथ हम कभी भी IS या फिर WAS यूज नहीं करते हैं। पास्ट के लिए हम WERE का यूज करेंगे और Present के लिए हम ARE का यूज करेंगे, यानी कि हम यू को हमेशा plural ही मानते हैं। They ARE यानी कि वो सब, यहाँ पर भी बहुत सारे लोगों के बारे में बात हो रही है इसलिए हमने ARE वर्ड का यूज किया है। Negative sentences, negative sentences वो होते हैं जिसमें हम नॉट वर्ड का यूज करते हैं, जैसे कि I am not. अगर मुझे कोई चीज़ नहीं करनी तो मैं बोल सकती हूँ I am not going to do it, यानी कि मैं वो काम नहीं करूँगी। तो हिंदी में हम नॉट को बोलते हैं नहीं। जहाँ पर भी जिस भी सेंटेंस में नॉट वर्ड का यूज हो गया यानी कि वो सेंटेंस एक नेगेटिव सेंटेंस बन गया। उसी तरीके से आप बाकी सारे एग्जाम्पल्स भी देख सकते हैं। You ARE not, he is not, she is not, it is not, we ARE not, you ARE not और they ARE not.
ARE not, IS not, इन सभी को लिखने का शॉर्ट फॉर्म यहाँ पर आपको ब्रैकेट में देखने को मिल जाएगा। इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव मतलब होता है क्वेश्चन। जब भी हम कोई भी क्वेश्चन पूछते हैं तो वो सेंटेंसेस होते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। आपको जिस भी स्टेटमेंट यानी कि जिस भी क्वेश्चन के एंड में इस तरीके से क्वेश्चन मार्क देखने को मिलेगा तो इसका मतलब वो एक इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। जैसे कि आप ये सारे एग्जाम्पल्स देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कुछ क्वेश्चंस की। आई डैश वॉचिंग टेलीविजन, यहाँ पर हमारे पास कुछ ऑप्शंस भी गिवन हैं। आई के साथ मैंने आपको पहले भी बताया है, या तो हम AM वर्ड का यूज कर सकते हैं जब भी हम अपने बारे में कुछ बता रहे हों, या फिर अगर हम पास्ट की बात कर रहे होंगे तो हम WAS का यूज करेंगे, क्योंकि WAS भी एक Singular वर्ड है, वो हम हमेशा Singular सब्जेक्ट के साथ यूज करते हैं। बट यहाँ पर आप देखेंगे ऑप्शंस में हमारे पास WAS गिवन नहीं है, यानी कि ये जो बात हो रही है ये Present के बारे में हो रही है। आई के साथ हम BEEN और IS का यूज नहीं करते हैं, इसीलिए हम यहाँ पर AM लिखेंगे। I am watching television, यानी कि मैं अभी टीवी देख रही हूँ। He dash sitting on a sofa. अब यहाँ पर हम ऑप्शंस की तरफ जाएंगे। He was sitting on a sofa, वो सोफा पर बैठा था। इसका सही आंसर भी WAS ही होगा। ही के साथ हम ARE और WERE का यूज नहीं कर सकते क्योंकि ही एक Singular सब्जेक्ट है और ARE और WERE हम plural सब्जेक्ट्स के साथ यूज करते हैं। तो इसका आंसर होगा WAS. When I was young, I wanted to dash a doctor. जब मैं छोटी थी तो मुझे एक डॉक्टर बनना था। जब भी हम किसी चीज़ के होने की बात करते हैं, मैंने आपको फर्स्ट वाली स्लाइड में बताया था, वहां पर हम BE वर्ड का यूज करते हैं। BE मतलब होता है किसी चीज़ का कुछ होना। तो जब मैं छोटी थी तो मुझे डॉक्टर होना था, यानी कि मुझे डॉक्टर बनना था, तो इसीलिए हम यहाँ पर BE लिखेंगे। डैश शी फ्रॉम इंग्लैंड, यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क आएगा। अब आप यहाँ पर देखेंगे डैश शी फ्रॉम इंग्लैंड, यहाँ पर जो शी वर्ड है वो Singular है, तो ARE का यूज तो हम कर ही नहीं सकते क्योंकि Singular के साथ हम ARE का यूज नहीं करते हैं, और यहाँ पर हम BE का यूज भी नहीं कर सकते। तो यहाँ पर हमारे पास है IS. Is she from England, क्या वो इंग्लैंड से आई है? क्योंकि हमें पता है कि शी यानी कि Singular सब्जेक्ट्स के साथ हम हमेशा IS का यूज ही करते हैं। They dash coming to meet me.
अब यहाँ पर दे के साथ हम IS का यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि IS एक Singular वर्ड है। IS का यूज़ हम हमेशा Singular सब्जेक्ट्स के साथ करते हैं। दे के साथ हम WERE का यूज़ भी कर सकते हैं और दे के साथ हम ARE का यूज़ भी कर सकते हैं। डिफरेंस इतना है कि जब हम WERE की बात करेंगे तो हमारा स्टेटमेंट पास्ट टेंस में कन्वर्ट हो जाएगा। पास्ट मतलब जो चीज़ बीत गई है। लेकिन अगर हम ARE की बात करेंगे तो इसका मतलब कोई चीज़ जो अभी हो रही है या होने वाली है। तो अगर मैं यहाँ पे बोलूँगी they were coming to meet me, इसका मतलब होगा वो मुझसे मिलने आने वाले थे। लेकिन अगर मैं बोलूँगी they are coming to meet me, इसका मतलब होगा वो मुझसे मिलने आ रहे हैं। तो यहाँ पर दोनों ही करेक्ट होंगे। आप इन दोनों में से किसी का भी यूज यहाँ पे कर सकते हैं। Dash Geeta ready to go. अब यहाँ पर आप देखेंगे BE का यूज तो हम नहीं कर सकते क्योंकि BE मतलब होता है किसी चीज का कुछ होना, और ARE का यूज भी हम नहीं कर सकते क्योंकि गीता जो कि यहाँ पर सब्जेक्ट है वो Singular है। अगर ये प्लूरल सब्जेक्ट होता तब हम ARE का यूज करते। तो इसीलिए हम यहाँ पे WAS का यूज करेंगे क्योंकि WAS एक Singular वर्ड है। WAS को हम Singular के साथ यूज करते हैं, Singular और पास्ट टेंस। अगर मैं यहाँ पे WAS लिखूंगी तो हमारा स्टेटमेंट बन जाएगा WAS Geeta ready to go, क्या गीता जाने के लिए तैयार थी? ये हो जाएगा इस स्टेटमेंट का मतलब। आई होप आप सभी को ये लेसन एकदम अच्छे से समझ आ गया होगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.